प्यारे बच्चों, आज हम हमारी नई NCRT की पुस्तक सारंगी कक्षा पहली का दूसरा पार्ट पढ़ने जा रहे हैं ये पार्ट है दादा दादी के बारे में एक कवीता तो पार्ट का नाम क्या है? दादा, दादी और ये एक कवीता है अच्छा पहले मुझे ये बताईए, आप में से कितने बच्चे अपने दादा दादी को बहुत प्यार करते हैं? सब ही करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि दादा दादी हमसे प्यार करते हैं, हमारा बहुत ध्यान रखते हैं है ना आप में से कुछ बच्चे अपने दाद दादी के साथ रहते हैं और कुछ किसी कारणवश दूर रहते हैं लेकिन भले ही आपके दाद दादी आपसे दूर रहते हैं वो आपसे बहुत प्यार करते हैं और हमें भी अपने दादा दादी का बहुत ध्यान रखना चाहिए तो पहले हम कवीता गाएंगे उसके बाद हम इसके शब्दार्थ देखेंगे चलिए शुरू करते हैं आप मेरे साथ साथ गाईए एक हमारे दादा जी है एक हमारी दादी दोनों ही पहना करते हैं बिलकुल भूरी खादी दादी गाना गाया करती दादा जी मुसकाते कभी कभी दादा जी भी कोई गाना गाते तो ये हमारी कवीता है प्यारी सी दादा और दादी के बारे में चलिए अब इसके शब्दार्थ देखते हैं कि एक हमारे दादा जी हैं एक हमारी दादी हैं और दोनों पहनते हैं भूरी खादी भूरी खादी मतलब ब्राउन कलर का खादी एक कपड़ा होता है फिर जब हमारी दादी गाना गाती है तो दादा जी मुस्कुराते हैं और कभी-कभी तो दादा जी भी कोई गाना गाते रहते हैं तो आपने भी अपने दादा दादी को गुन-गुनाते हुए देखा होगा तो ये कवीता है दादा दादी के बारे में और इसको लिखा है श्री प्रसाद जी ने तो इस कवीता के कवी का नाम क्या है श्री प्रसाद चलिए अब हम देखते हैं इसके अभ्यास में क्या-क्या आया है इस कवीता में दादा और दादी की जगह नाना और नानी कहकर कवीता को फिर से गाईए जैसे हमने दादा दादी के बारे में इस कवीता को गाया है तो जहां दादा आए हैं वहां आप नाना बोलेंगे जहां दादी आई है वहाँ आप ना नहीं बोलेंगे और इस कवीता को फिर से गाएंगे अगले पेज पर पेज नमबर 9 जटपट कहिए इसको हम कहते हैं टंग ट्विस्टर्स टंग ट्विस्टर्स क्या होते हैं जब हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं तो इससे हमें साफ बोलना आता है अच्छे से बोलना आता है लेकिन जब हम इसको शुरू में बोलना सीखते हैं तो हमारी जो जीब है वो अच्छे से नहीं बोलवाती और वो बहुत फणी लगता है तो आप इसको बोलने के प्रैक्टिस करेंगे क्या बोलना है अप्पू के अप्पा अप्पम लेने अनोखे अनतनगर आए इसके भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं घर घर घड़ी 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 है ना बार-बार बोलेंगे तो बहुत फणी लगेगा अब आते हैं शब्दों का खेल शब्दों का खेल पहला है अपू, अपा, अपम की तरह अ की जगह म, न, द की ध्वनी से शब्द बनाकर सुनाईए तो जैसे अपू, अपा, अपम ऐसे ही आप म से कोई शब्द बनाएंगे न से और द की ध्वनी से शब्द बनाकर सुनाएंगे आप कुछ भी बोल सकते हो, यह जरूरी नहीं है कि उनका कोई मिनिंग निकले तो आप कुछ भी बना सकते हैं, जैसे मपू, मपा, मपम ऐसे ही कुछ भी आप अलग-अलग ध्वनियों से भी शब्द बना सकते हैं नमबर दो, निमन लिखी शब्दों को सुनकर उनमें आई ध्वनियों की संख्या बताईए अब आपको यह बताना है कि जो नीचे शब्द हैं उसमें कितनी आवाज हैं, कितनी ध्वनियां आ रही हैं ठीक है? तो ध्वनि देखो, दा-दा कितनी ध्वनिया हैं? दो फिर दा-दी, कितनी है? दो चार, अपना, अपना, तीन, अनार, अनार, तीन, न मन, न मन, तीन तो आपको ये बताने है कि इसमे कितनी ध्वणिया आई है नमबर तीन, बोल मेरी मचली कितना पानी ये आपने एक गेम खेला भी होगा और इसमें आप बच्चों के साथ मिलकर अपने टीचर के साथ मिलकर भी इस गेम को खेलेंगे तो बहुत मज़ा आएगा अभी इस चित्र में देखकर आपको ये बताना है कि मचलियों की संख्या कितनी है तो इनको हम गिनेंगे एक दो तीन चार तो कितनी है चार है अब आते हैं अगले पेज पर आओ सुने तो हम देखते हैं क्या सुनना है आओ सुने पहला है अपना अनार तो अपना और अनार में इन दोनों शब्दों में पहली ध्वनी कौनसी है जैसे हम इंगलिश में भी करत आई है और इसमें भी तो दोनों में कौन सी ध्वनी पहले आई है उसके बाद नमबर दो जिन शब्दों की पहली ध्वनी अ है उनके आगे सही का चिन लगाईए चिन होता है निशान तो देखिए अनार अनार अ पे आया है तो हम चिन लगाएंगे टिक करेंगे फिर अ इसमें भी अ है अदरक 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 इसमें भी है उसके बाद मा में तो अ नहीं है तो इसमें हम क्रोस करेंगे दादा इसमें भी अ नहीं है घर घर में भी अ नहीं है तो इसको भी हम क्रोस करेंगे अब है last, खोजें, जाने, दादा, दादी और नाना, नाने कवीताओं को अपने परिवार की किसी सदश्यों को सुनाएं, उनसे परिवार और घर से जुड़ी कोई कवीता या कहानी पूछें और सुनाने के लिए कहें, तो आप अपने घर पे अपने दादा, दादी से उनसे जुड़ी हुई कोई पुरानी कवीता या कहानिया सुन सकते हैं और अपनी कहानी और कवीता उनको सुना सकते हैं तो ये था पार्ट नंबर दो के बारे में इसमें हमने अध्वनी के बारे में समझा है तो आप अपनी हिंदी की नौटबुक में हिंदी की कॉपी में अ से जो शब्द आप बोल सकते हो और आसानी से लिख सकते हो उन शब्दों को लिखेंगे तो चलिए हम मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक स्वस्त रहिए सीखते रहिए